स्वागत है बच्चों Giri Tutorials Champs के चैनल पे, जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं standard fourth EVS part one seventh chapter food and nutrition. तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, न्यूट्रिशन यानी कि पोषण के बारे में और फूड खाने के बारे में। तो हम क्या करते हैं, इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे पहला बोला गया स्टेपल फूड। अब ये स्टेपल फूड का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे बोला गया है a staple food is a food that is eaten regularly and in large amount, यानी कि ऐसा खाना जो हर दिन खाया जाता है और लार्ज अमाउंट में खाया जाता है। जैसे कि दाल चावल हो गया, हर दिन घर पे बनता है, दोपहर में तो बनता ही रहेगा, तो वो क्या होता है, स्टेपल फूड होता है। नेक्स्ट यहाँ पे चपाती, भाकरी और rice form a part of every meal we have, यानी कि चपाती रोटी हो गई, भाकरी हो गई, राइस हो गया, चावल हो गया, ये सब चीज़ हमारे मील में रहता ही रहता है। अगर चपाती और भाकरी ना हुई लेकिन राइस, राइस तो रहता ही रहता है। We eat more of this food than the other, therefore wheat, jowar, rice are said to be a staple food. और इसी के वजह से गेहूं, ज्वार और जो राइस होता है उसे हम क्या बोलते हैं, अपना स्टेपल फूड बोलते हैं। नेक्स्ट है हाउएवर विद चपातीस, भाकरी और rice we eat several other items which make our meals tastier, यानी कि हम बस चपाती, भाकरी और राइस ही नहीं खाते, इसके साथ हम और चीज़ें भी खाते हैं और वो क्या होती है हमारी, वो क्या करते हैं, वो हमारी जो, जो खाना रहता है उसे और टेस्टी बनाती है। Besides for reason of good health it is important to include this item in our food meals, यानी कि बस ये खाना अच्छा लग रहा है इसके लिए ही हम नहीं खाते, टेस्टी लग रहा है इसी के लिए नहीं खाते, हम किस लिए खाते हैं कि वो हमारे हेल्थ को भी अच्छा करे। वो फूड आइटम हमारे मील्स में इसलिए रहता है कि वो हमें गुड हेल्थ से अच्छी हेल्थ दे, बीमारियों से दूर रखे। इसके लिए हमारे खाने में हम देखते हैं उसमें ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स भी रहते हैं। देन नेक्स्ट जो मम्मी रहती है, आप रोज़ रोज़ बाहर का खाओगे तो नहीं चलता है, जो घर में बनता है वो, वो खाने से क्या होता है, हमारा जो हेल्थ रहता है वो अच्छा रहता है। तो ओवरऑल यहाँ पे हमने क्या देखा, स्टेपल फूड के बारे में देखा, यानी कि ऐसा ऐसा चीज़ जिसे हम रोज़ खाते हैं और लार्ज अमाउंट में खाते हैं। और मोस्ट कॉमन इसमें क्या होता है आपका राइस, जवार, ये सब होता है। देन नेक्स्ट है वैरायटी इन फूड स्टफ्स। तो यहाँ पे अगर आप इस पिक्चर में देखोगे तो हमारे यहाँ पे क्या दिख रहा है, फूड स्टफ में अलग अलग वैरायटीज दिख रही है। जैसे कि यहाँ पे रेडिश है, एग्स है, ज्वार है, चिली है, क्लोव्स, ग्राउंडनट, ये सारी चीज़ों को क्या आप देखो और जस्ट इसके लिए ही हमें यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए। तो यहाँ पे पूछा गया है from which one, uh, does, from which one does we get flour, यानी कि इन सारे चीजों में से हमें आटा किससे मिलता है। तो हम जानते हैं आटा हमें किससे मिलेगा, यहाँ पे ज्वार से मिल जाएगा, बाजरा से मिल जाएगा, इन सबसे हमें आटा मिलता है। Then from what do we get butter, ghee and yogurt. Butter और घी योगर्ट हमें किससे मिलता है, मिल्क से मिलता है। देन नेक्स्ट हमें एनिमल से क्या क्या चीजें मिलती है, तो यहाँ पे आप देखोगे तो चिकन से हमें एग मिलता है, देन नेक्स्ट और यहाँ पे क्या पूछा गया है हमें, which ones do we eat raw, यानी कि इसमें से कौन सी चीज़ हम कच्चा खा सकते हैं। रॉ मैंगो कच्चा खा सकते हैं, कुकुम्बर सैलेड में डाल के हम खा सकते हैं, टैमरिंड हो गया इसको कच्चा खा सकते हैं, ची-, अ, अ, टैमरिंड हो गया बट पकने के बाद ऑफ कोर्स। देन नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए। देन आपसे पूछा गया which ones do we use in small quantity, यानी कि कौन सी चीज़ें हम स्मॉल कम क-, क्वांटिटी में, कम मात्रा में खाते हैं, कौन सी चीज़ हम ज़्यादा मात्रा में खाते हैं। मिल्क हम बहुत ज़्यादा खाते हैं, देन ग्राउंडनट्स हो गए, ये सब हम ज़्यादा खाते हैं, कुछ कुछ चीज़ें होते हैं लोग कम खाते हैं। देन नेक्स्ट यहाँ पे आपसे पूछा गया था कौन सा आपको स्वीट देता है, कौन सा सोर होता है, कौन सा कड़वा होता है। तो हमें पता है करेला, करेला का नाम सुनते हैं ना किसी किसी लोगों का मुंह बन जाता है क्योंकि वो कैसा बहुत ज़्यादा कड़वा रहता है। करेला अपना कड़वा होता है, चिली तीखा होता है, रॉ मैंगो और ये हो गया लेमन हो गया, टैमरिंड हो गया, ये सारी चीज़ें अपनी खट्टी होती है। तो ये हो गया। देन नेक्स्ट यहाँ पे हम पढ़ने वाले वैरायटी इन फूड स्टफ्स के बारे में और हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे बोला गया है you have seen what a wide variety there is in our food stuff, यानी कि अभी आपने देखा कि हमारे फूड स्टफ में कितनी सारी वैरायटीज है। We use different food stuff for different purpose. We use milk to get butter, we get flour from jowar, bajra to make bhakris, to add a sour taste we may use lemon और टैमरिंड और raw mangoes. When making sweets we may use either sugar और jaggery which which we get from sugar cane, यानी कि, अ, जैसे कि हम मिल्क से बटर बना सकते हैं, एंड ऑफ कोर्स मिल्क से ही हमारा क्या बनता है, चीज़ वगैरह सब वो प्रोसेस होके बनते हैं। अपने को आटा किससे मिलता है, ज्वार बाजरी से, जिसे हमें भाकरीज बनाते हैं। और अगर हमें हमारे खाने में खट्टा टेस्ट ऐड करना है तो हम उसमें लेमन ऐड करते हैं, देन टैमरिंड ऐड करते हैं, रॉ मैंगोज ऐड करते हैं। एंड देन नेक्स्ट उसी चीज़ को, किसी भी चीज़ को मीठा बनाने के लिए हम उसमें या तो शुगर ऐड करते हैं या तो गैगरी, गैगरी यानी कि क्या, जैगरी, अ, क्या उसका मतलब क्या होता है, गुड़ होता है। और वो हमें कहाँ से मिलता है, शुगर केन से मिलता है। जो ये शुगर केन होता है उससे हमें क्या मिलता है, यहाँ पे गैगरी मिलती है। Then next, just as there is a variety in the food stuff we use, there are differences in people likes and dislikes, यानी कि जैसे कि फूड में अलग-अलग वैरायटीज है, अलग-अलग टाइप्स है, वैसे ही हमारे खाने में भी क्या है, लाइक्स और डिसलाइक है। जैसे कि कुछ बच्चे होते हैं उनको करेला खाना नहीं पसंद होता है, कुछ होते हैं उनको बहुत ज़्यादा पसंद है, किसी किसी लोगों का तो मुंह बन जाता है करेला है कौन खाएगा, किसी किसी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तो वैसे ही फूड स्टफ में भी क्या होता है, आपका लाइक्स होता है और डिसलाइक होता है। We tend to eat the items we like again and again, we also tend to always avoid what we don't like. And of course जो चीज़ हमें नहीं पसंद रहती हम उस चीज़ को नहीं खाते, जो चीज़ हमें बहुत ज़्यादा पसंद रहती है हम खाते ही रहते हैं। जैसे कि मैगी होगी, किसी किसी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, खाते रहते खाते रहते। और ऐसी एक चीज़ होगी जो नहीं पसंद है उसे हम खाएंगे ही नहीं, कभी नहीं खाएंगे, अवॉइड करेंगे, फेंक देते। बट ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए वो इस वजह से, however.
The most important thing is to ensure that the food related needs of our body are all being met. यानी कि आप खाओ या ना खाओ ये आपके ऊपर है, लेकिन आपको आपको पूरा न्यूट्रिशन मिल रहा है कि नहीं, आपकी बॉडी को जितनी चीज़ें ज़रूरी है अच्छे से काम करने के लिए, डिसीज से फाइट करने के लिए, वो सारी चीज़ें मिल रही है कि नहीं, ये सारी ज़रूरत मिलनी चाहिए। क्योंकि अगर ये नहीं मिल रही तो आपका खाना खाना और नहीं खाना एक ही मतलब है। यानी कि ऐसा ना करो जो चीज़ पसंद नहीं उसे नहीं खाओ, थोड़ा सा ही खाओ लेकिन खाओ, उससे क्या होगा आपको जो, जो भी प्रोटीन्स हो गए, विटामिन हो गए, वो आपको मिलते जाते हैं। Then next, the food constitu-, uh, constituent, the food constituents that meet the different need of our body are present in our food stuff in varying quantities. यानी कि जो भी constituents अपने food में present रहते हैं वो क्या करते हैं, वो हमारे different needs, जो हमारी body की needs रहती हैं वो पूरे करते हैं, वो अलग-अलग quantity में रहते हैं। Some of these constituents give our body the energy it needs. We work or play all day long. Also work like a respiration and digestion. Food goes on inside our body. The body needs energy for all this work. यानी कि कुछ जो फूड्स में कॉन्स्टिट्यूएंट्स रहते हैं वो क्या देते हैं हमारी बॉडी को, एनर्जी देते हैं। जैसे कि हमें खेलना है, कूदना है, पढ़ना है, इन सारी चीज़ के लिए हमें एनर्जी तो चाहिए, लेकिन हमारी बॉडी के अंदर हमें दिखता तो नहीं है लेकिन होता है। क्या होता है वो, क्या है, रेस्पिरेशन और डाइजेशन, ये काम करने के लिए बॉडी को एनर्जी चाहिए। एंड ऑफ कोर्स ये एनर्जी कहाँ से आएगी, तो ये आपका फूड जो खाना खाते हो वहां से आएगी। और इसी सारी चीज़ों के लिए बॉडी को एनर्जी चाहिए और खाना जरूरी होता है। The next is some constituents help our body to grow. They also help to repair the we to repair the wear and tear of our body that plays in everyday work. यानी कि जो कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स रहते हैं वो हमारे हमें बढ़ने में शक्ति देते हैं, यानी कि हमारी जो ग्रोथ होती है वो खाने की वजह से होती है, जो फूड में रहता है, प्रेजेंट रहता है उसके वजह से। और ऑल्सो ये चीज़ हमारे बॉडी के खराब बनने, बनने में, उसको बनाने में मदद करती है। Some food constituents help to nourish our body. They help to create a store for substance that give energy to our body. और कुछ चीजें क्या करती है हमारे बॉडी को नरिशमेंट देती है, नरिश करती है। एंड ऑफ कोर्स वो एक ऐसा स्टोर बनाती है जहाँ पे क्या होती है, एनर्जी स्टोर होती है। Then next, some food constituents are necessary for certain special reason. For example, some constituents make our bones strong. Some constituents give the body the ability to fight disease. यानी कि कुछ जो चीजें अपने फूड में प्रेजेंट रहती हैं वो क्या करती हैं, वो हमारी बॉडी को, बॉडी के लिए नेसेसरी, किस लिए, कुछ स्पेशल रीजंस के लिए। और वो रीजंस क्या होते हैं, जैसे कि कुछ चीजें क्या करते हैं हमारे बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाती है, जैसे कि मिल्क, मिल्क पीने से क्या होता है हमारे बोन्स स्ट्रॉन्ग होते हैं। कुछ जो चीजें होती है वो बॉडी को एबिलिटी देती है ताकि जब हम बीमार पड़े तो बॉडी बीमारी से लड़ पाए। तो ये सारी चीजें कौन देता है, अपना फूड के अंदर के जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स रहते हैं वो देते हैं। And for all the functions of our body to go on smoothly we need to drink plenty of water. और बस खाना ही ज़रूरी नहीं है, खाने के साथ पानी पीना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि पानी नहीं पियोगे तो ऐसा नहीं खाना खा लिया सब हो गया, उसके लिए पानी पीना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि फूड के अंदर जो प्रेजेंट रहता है कॉन्स्टिट्यूएंट, उससे क्या क्या होता है। पहला क्या होता है, बॉडी को वो एनर्जी मिल जाती है जो उसकी ज़रूरत रहती है। दूसरा अपना रेस्पिरेशन और डाइजेशन का जो प्रोसेस चलता रहता है उसके लिए भी एनर्जी मिल जाती है। कुछ चीज़ें हमें ग्रो करने में मदद करती है, कुछ चीज़ें हमें नरिश करती है, कुछ चीज़ों से हमारे बोन स्ट्रांग होते हैं और, और ऑफ कोर्स और भी फंक्शंस के लिए हमें वाटर पीना चाहिए, यानी कि पानी पीना चाहिए। देन नेक्स्ट है, If our body is to work properly, it must remain healthy. So we must include all the food constituents in our diet. यानी कि अगर हमारे बॉडी को हेल्दी रहना है तो हमें हर एक चीज़ अपने फूड में इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ऐसा है कि आप एक ही चीज़ खाते जा रहे हो तो आपको सारी ज़रूरतें नहीं मिलेंगी। इसके लिए ये सारी चीज़ें आपके डाइट में रहनी चाहिए। We get all this food constituent from different food stuff in different quantities. That is why keep using different food stuff in your daily meal, such as diet ensure proper nourishment for our body. यानी कि ये सारी चीज़ें हमें फूड कॉन्स्टिट्यूएंट से ही मिलती है और इसी के वजह से हमें डेली अलग-अलग चीज़ें खानी चाहिए। अगर हम डेली एक ही चीज़ खा रहे, दाल चावल दाल चावल दाल चावल ही खा रहे, तो हमें पूरा वो कॉन्स्टिट्यूएंट्स वो नहीं मिलेगा जो हमें चाहिए। हमें हर दिन अलग-अलग करके खाना चाहिए। जैसे शाम को अगर दोपहर को दाल चावल बन जा रहा है तो शाम को कुछ और बन जाएगा, कल कुछ और बन जाएगा, और इससे क्या होगा, जो हमारी नीड है, हमारी बॉडी की जो नीड है वो क्या हो जाएगी, पूरा हो जाएगी। और इसी के लिए प्रॉपर डाइट आपको इंश्योर करके रखना चाहिए। देन नेक्स्ट है डू यू नो, यानी कि क्या आपको पता है। तो यहाँ पे बोला गया है some people believe that costly foods are more nourishing than inexpensive food. यानी कि कुछ लोगों को लगता है कि जो खाने बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं, वो चीज़ें बहुत ज़्यादा नरिशमेंट, नरिश, नरिशिंग होती है और जो खाने सस्ते होते हैं वो नहीं होते। तो यहाँ पे बोला गया but that is not always true, all expensive foods are not more nourishing, similarly और cheaper food are not less nourishing. यानी कि ज़रूरी नहीं है कि हर एक्सपेंसिव फूड नरिशिंग ही हो और हर इनएक्सपेंसिव फूड लेस नरिशिंग हो, यानी कि दोनों में नरिशमेंट सेम रहता है। बस हमें सोच समझ कर खाना चाहिए कि हम क्या खा रहे हैं, कितना नरिशमेंट ले रहे हैं। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे जो ये था लोगों बिलीव करते थे कि वो इनएक्सपेंसिव फूड खाएंगे तो नरिशमेंट नहीं मिलेगा, वो गलत प्रूफ होता है। देन नेक्स्ट है preserving the nourishment in food ingredients. अब फूड इंग्रेडिएंट्स में कभी-कभी खाना बनाते टाइम अगर कुछ गलती हो जाती है तो जो फूड में नरिशमेंट रहता है वो क्या हो जाता है, वो खत्म हो जाता है। तो हम उसे बचा कर कैसे रखेंगे, यहाँ पे हम पढ़ने वाले। तो यहाँ पे आपको कुछ स्टेप्स दिए गए। तो यहाँ पे आपको बोला गया है While preparing food item, some of the constituents in the food stuff can get destroyed. We can take the following precaution to avoid that. यानी कि खाना बनाते टाइम कुछ जो चीज़ें होती है वो क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, और इन्हीं चीज़ को बचाने के लिए हम कुछ प्रिकॉशंस ले सकते हैं। और वो क्या है, when cooking food add only as much water as is necessary. यानी कि जब खाना बन रहा तब उतना ही पानी डालो जितना ज़रूरी है, क्योंकि ज़्यादा पानी डाल दोगे सब खराब हो जाएगा, कम डाला करो। Then next use a pressure cooker और cover the food with a lid while cooking it. यानी कि प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करो या तो खाने को ढक दो जब बना रहे हो। Then next is sprout pulses before using them. Use them while the sprouts are still small. Do not wait for them to grow long. यानी कि जो स्प्राउट्स हो गए, स्प्राउट्स यानी कि क्या, जो आपका चना हो गया, देन मूंग हो गया, ये सारी चीज़ों को आप क्या करो, भिगाओ। भिगाने के बाद आप देखते हो वो फूल जाते हैं, बट वो क्या करते हैं, स्प्राउट भी करते हैं, यानी कि उनके ऊपर से छोटा सा हमें ग्रोथ दिखता है। तो वो जब छोटे रहते हैं तभी उन्हें खा लो, उनको एकदम पेड़ बन, मतलब थोड़ा सा पेड़ बनने टाइप में मत खाओ, जल्दी खा लो, उसमें ज़्यादा आपको नरिशमेंट मिलेगा। देन नेक्स्ट है use whole grain flour without sifting, यानी कि बिना छाने हुए, बिना चलनी से छाने हुए क्या करो, ग्रेन का इस्तेमाल करो, जो ग्रेन का नहीं सॉरी आटे का इस्तेमाल करो। Eat fruits like chikoos, fig, grapes, apple along with their skin, यानी कि फिग हो गया, चीकू हो गया, एप्पल, ग्रेप्स हो गए, इन्हें उनके स्किन के साथ खाओ, ना कि उनका स्किन ऐसे छिल कर खाओ। देन नेक्स्ट है beside vegetables like carrot, radishes, cucumbers, beetroot should be eaten raw in the form of salad. यानी कि जो बीट रूट होता है इसको हम क्या बोलते हैं, बीट रूट, और ऑल्सो हम इसे क्या बोलते हैं, चुकंदर बोलते हैं। तो इसे हम सैलेड में डाल के खाना चाहिए, भले ही गंदा लगता हो फिर भी खाओ, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। देन नेक्स्ट है whenever possible mix two और three food stuff in a dish. For example add onion and potatoes to usual, add drumstick to curries and some soaked dal while cooking vegetables. यानी कि जब भी खाना बना रहे हो अगर पॉसिबल है तो दो से तीन चीज़ मिला के बनाओ, क्योंकि जितना ज़्यादा मिला के बनाओगे छोटी छोटी क्वांटिटी में तो हर एक चीज़ आपको मिलती जाएगी। जैसे कि अगर सब्जी बना रहे हो तो उसमें आलू और प्याज डाल दो, ड्रम स्टिक यानी कि जो सहजन होता है उसे आप करीज में डाल दो, सोक दाल डाल दो वेजिटेबल्स बनाते टाइम, तो इससे क्या होगा, आपका जो फूड स्टफ है, जो भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स आपकी बॉडी को चाहिए वो अच्छे से मिल जाएगा, एंड ऑफ कोर्स आपका जो नरिशमेंट है वो भी प्रिजर्व हो जाएगा। देन नेक्स्ट है अ टंग फॉर टेस्टिंग, यानी कि टंग किसके लिए, टेस्टिंग के लिए। हम लोग कुछ भी खाते हैं, हमें कैसे पता चला है हम तीखा खा रहे हैं मीठा खा रहे हैं, हमें नाक बताता है, आँख बताता है, नहीं, कौन बताता है, हमारी टंग बताती है। तो टंग से हम क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। Then next है as usual we had all gathered in the garden in the evening, यानी कि हमने कभी ना कभी तो गार्डन में जाती है खेलने के लिए स्कूल से वगैरह से आगे। मोनिका ताई said shall I tell you something funny about our tongue, यानी कि जो मोनिका ताई है, जो लड़की है, बोलती क्या मैं तुम्हें एक फनी चीज बनाऊं बताऊं हमारे टंग के बारे में। वो क्या बताती है, As we drew closer to her, she said, how do we make water sweet without sugar? Just try this. यानी कि वो पूछती है कि हम लोग पानी को बिना चीनी मिलाए मीठा कैसे बना सकते? तो आप सोचो हम लोग पानी को कैसे बना सकते हैं, नहीं बना सकते, तो कैसे बनाएंगे वो बताती है। Chew an amla well and drink water right after that. The water tastes sweet. यानी कि अगर आप आंवला को खाने के बाद पानी पियोगे, अच्छे से खाने के बाद अगर आप उसे पानी पियोगे तो आपको जो वाटर है वो कैसा लगेगा, स्वीट लगेगा। और ये आप घर पे ट्राई कर सकते हो। तो आप करना, पहले क्या करना, आंवला खाना और पानी पीना, पानी मीठा लगेगा। देन नेक्स्ट है, really I never knew this, said Mary. Then Bhalu said, we learned last year, uh, last year that our tongue help us to taste things, but how does only one ten, tongue tell us all the different tastes? यानी कि अभी मैरी बोलती कि वाह मुझे तो पता ही नहीं था ऐसा होता है। देन भालू क्या बोलता है कि हमने पिछले साल पढ़ा था कि जो हमारा टंग होता है वो हमें किसी चीज़ का टेस्ट, स्वाद लेने में मदद करता है, बट एक टंग इतनी सारी चीज़ों को कैसे बता सकता है? आपको भी ये आता होगा कि एक ही टंग से इतनी सारी चीज़ें कैसे पता चल जाती है। तो उसका आंसर वो क्या देखते हैं, Subhash piped up, so do you want a different tongue for every taste? तो सुभाष क्या बोलते हैं, क्या तुम्हें अलग अलग जीभ चाहिए अलग अलग टेस्ट के लिए, शुगर, शुगर के लिए अलग, चिली के लिए अलग। देन नेक्स्ट वो क्या बोलते हैं, और इसके वजह से सबको क्या हुआ, हंसी आने लगी। मोनिका ताई सेड, Bhalu, we have only two eyes and how many colours do we see with them? So one tank can, uh, one tongue can also tell us many tastes. Then, uh, Monika ताई क्या बोलती है कि भालू देख भाई, हमारे पास सिर्फ दो ही आंख है, लेकिन दो आंख से हम कितने कलर्स देख सकते हैं, बहुत सारे देख सकते हैं। वैसे ही जो हमारी टंग है वो भी एक ही है, बट बहुत सारे टेस्ट कर सकती है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आंवला खाओ, देखो वो क्या हो जाएगा, स्वीट हो जाएगा। देन इससे क्या पता चलता है, टंग आपके टेस्टिंग के लिए है। देन नेक्स्ट है ऑब्जर्व दिस, इसको आप ऑब्जर्व करो, घर पे ट्राई करके देखो। तो यहाँ पे आपको बोला गया है wash your mouth, clean your tongue and stand in front of the mirror. Stick your tongue out and look at it carefully. You will see tiny peaks on the tongue. They are called taste buds. This taste, uh, this taste buds tell us the different tastes. यानी कि आप क्या करो, बाथरूम, अ, क्या करो, अपनी टंग को क्लीन करो, अच्छे से मुंह को धुलो, टंग को क्लीन करो और मिरर के सामने खड़े रह के अपनी टंग को बाहर निकाल के देखोगे तो उनके ऊपर जो ऐसे tiny tiny white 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 दिखता है ना, यहाँ पे भी अगर आप देख पा रहे हो तो, तो ये क्या होता है, आपका टेस्ट बड होता है। और यही क्या करते हैं, आपको टेस्ट देते हैं। यानी कि अगर आप यहाँ पे भी देखोगे जो व्हाइट व्हाइट कलर के, इन्हें हम क्या बोलते हैं, टेस्ट बड बोलते हैं। तो ये आप घर पे कर सकते हो, इससे आपको पता चलेगा टेस्ट बड्स किस लिए यूज होते हैं।
देन नेक्स्ट है नो द डिफरेंट टेस्ट, यानी कि डिफरेंट टेस्ट को क्या करो, पहचानो। यहाँ पे बोला गया लेटर, ये क्या है, बेसिकली एक एक्टिविटी है, यहाँ पे कुछ ऐसा पढ़ने जैसा नहीं है, जिसको हम लोग शॉर्ट में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या बोला है कि चलो देखते हैं जो हमारा टंग है वो कैसे अलग अलग टेस्ट टेस्ट बताता है। तो आपको क्या करना है, जो भी यहाँ पे चीज़ें दी गई हैं, शुगर कैंडी, ये सारी चीज़ों को आप क्या करो, टेस्ट करो और फिर बताओ कि उनका टेस्ट कैसा है। जैसे कि शुगर कैंडी और गैगरी, इसका टेस्ट कैसा होता है, इसका टेस्ट स्वीट होता है, हम सबने खाया उसका टेस्ट कैसा होता है, स्वीट होता है। सॉल्ट, सॉल्ट, सॉल्ट का बट ऑफकोर्स हमें टेस्ट कैसा लगता है, सॉल्टी लगता है। देन नेक्स्ट है टेमरिंड और लेमन, ये कैसा लगता है, खट्टा लगता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, सोर बोलते हैं। देन नेक्स्ट है फेनुग्रीक सीड्स, अब ये सीड्स कैसे लगते हैं, तो वो क्या करो आप खा के देखो कैसे लगते हैं। देन नेक्स्ट है पीस ऑफ एन आंवला, वो भी आप खा के देखो आपको पता चल जाएगा। तो बाकी के दो आपको करना है, और जो तीन थे वो तो मैंने कर दिया, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यही टेबल इसमें लिखना है और यहाँ पे कुछ नहीं पढ़ना है। जैसे कि बीटर ग्राउंड, ये कड़वा लगता है, सीड्स ऑफ कोर्स आपको थोड़ी सी कड़वी लगेंगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी तो लगेंगी। देन आंवला आपको खट्टा लगेगा, तो यही चीज़ आप यहाँ पे क्या कर दो, लिख दो। देन नेक्स्ट है व्हाट वी हैव लर्न, यानी कि हमने क्या पढ़ा है। तो यहाँ पे आपको बोला गया है our diet includes many different food item, यानी कि जो भी हम डाइट में खाते, अपने खाने में खाते हैं, उसमें अलग अलग फूड आइटम्स इंक्लूड रहते हैं। There is great variety in food stuff we use to prepare different dishes, यानी कि हमारे जो खाना जो भी हम बनाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ रहती है और वो क्या करते हैं, वो खाना बनाने में जो जो भी हम बनाते हैं उसमें बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ रहती है। The food constituent that meet our body related needs are present in this food stuff in different proportion, यानी कि जो भी फूड में प्रेजेंट रहता है कॉन्स्टिट्यूएंट्स, वो क्या करते हैं हमारे फूड में मिलते हैं और वो क्या करते हैं जो भी नीड्स हमारी बॉडी की रहती है वो क्या करेंगे, फुलफिल करेंगे। देन नेक्स्ट है our food related needs are met if our body gets all this food constituents in the right quantity, यानी कि जो भी हमारी food related, food related need है वो कम मिलती है जब बॉडी को इन सारे फूड कॉन्स्टिट्यूएंट्स से वो राइट क्वांटिटी में मिलती है। देन नेक्स्ट है our taste bud help us to know the different taste, यानी कि जो हमारा टेस्ट बड होता है, जीभ पे जो हमने देखा था टेस्ट बड्स होते हैं, वो क्या हमें डिफरेंट टेस्ट डिफरेंट टेस्ट करने में हेल्प करता है। देन नेक्स्ट हम कहाँ आ गए, इस लेसन के एक्सरसाइज पर आ गए। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, व्हाट्स द सोल्यूशन, यानी कि सोल्यूशन क्या है। तो यहाँ पे बोला गया है Sumit and Madhura do not like green leafy vegetable on the day their mother cooks leafy vegetable they speak their meals, they skip their meals, यानी कि जो सुमेध और मधुरा है वो क्या करते हैं, उन्हें लीफी वेजिटेबल्स नहीं पसंद है और जब भी उनकी मम्मी बनाती है तो वो लोग खाना खाना छोड़ देते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, उन्हें बता सकते हैं कि लीफी वेजिटेबल्स के बेनिफिट्स क्या है, उसको खाने से क्या होता है। तो इसका आंसर आप ये लिख सकते हो, their mother should tell them about the benefits of leafy vegetables, they are good for our health from green Leafy vegetables we get fibers and vitamins which are important for our health important. In that way they are enjoy they, they are enjoy their milk and don't speak their don't skip their milk. यानी कि उनकी मम्मी को बताना चाहिए कि ये लीफी वेजिटेबल्स के बेनिफिट्स क्या है और इन्हीं के वजह से वो उन्हें खाएंगे, उन्हें इंजॉय करेंगे और अपने मील को स्किप नहीं करेंगे, यानी कि छोड़ेंगे नहीं। नेक्स्ट है यूज योर ब्रेन पावर। तो यहाँ पे बोला गया इस thalipeeth more nourishing than bhakri mode made up of on mode नहीं, यहाँ पे ये मेड है, मेड ऑफ ऑन ज्वार और बाजरा फ्लोर, यानी कि क्या थालीपीठ ज़्यादा नरिशिंग है भाकरी से, भाकरी, भाकरी से जो किससे बना हुआ है, ज्वार और बाजरा से। तो इसका आंसर खुद से भी ढूंढो, नहीं ढूंढना है तो यहाँ पे रेफरेंस के लिए भी है। वो क्या है, थालीपीठ क्या होता है, इनसे ज़्यादा नरिशिंग होता है। वो क्यों होता है, वो इसलिए, वो इसलिए कि थालीपीठ बहुत सारे पल्सेस से बना होता है। It contain many nourishing substances, क्योंकि भाकरी आपका सिर्फ ज्वार और बाजरा दो चीज़ों से ही बना हुआ है, बट जो थालीपीठ होता है वो बहुत सारी चीज़ों से बना, बहुत सारे पल्सेस से बना रहता है, इसके लिए उसमें नरिशमेंट जो रहती है वो ज़्यादा रहती है। Then next है, if we add if we add crushed peanuts और fresh coconut to a dish, will it make the dish more nourishing? यानी कि अगर हम पीनट्स और उसमें कोकोनट डालेंगे तो क्या वो डिश को ज़्यादा नरिशिंग बनाएगी? तो इसका आंसर हाँ है। तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे, yes, because peanuts are good source of vitamin E and it's also contain protein and fresh coconut is full with minerals, so adding crush peanut और fresh coconut to a dish make the dish more nourishing, also very tasty. यानी कि इन्हें हम ऐड करेंगे तो हमें विटामिन ई, प्रोटीन, मिनरल्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में खाना भी बहुत ज़्यादा टेस्टी क्या हो जाता है। देन नेक्स्ट है, why do we squeeze lemon juice और, uh, लेमन जूस और राइस एंड दाल, और नहीं यहाँ पे ऑन है, ऑन राइस एंड दाल। तो हम क्यों स्क्वीज करते हैं? ऑफ कोर्स हमें अच्छा तो लगता है, साथ में उसमें क्या रहता है, विटामिन सी भी मिलता है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे squeezing lemon juice on rice and dal to add taste and flavour to the food, but lemon juice also contain vitamin C, यानी कि उसका फ्लेवर बढ़ाने के साथ साथ उसमें विटामिन सी भी रहता है, इसके लिए हम उसमें क्या करते हैं, दाल और चावल में लेमन स्क्वीज करते हैं, यानी कि ऐसे काटते हैं। देन नेक्स्ट है which crop growing in field contain the most sugar, यानी कि कौन सा ऐसा क्रॉप है जो फील्ड में ग्रो होता है जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर, चीनी रहती है, तो वो क्या होती है, वो होता है आपका शुगर केन। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, sugar cane is a crop that contains the most sugar. Then next है यहाँ पे ड्रॉ पिक्चर, तो ये आपको खुद से करना है ड्रॉ पिक्चर, और ई वाला मैं बता देती हूँ इसमें क्या करना है। पहले यहाँ पे draw picture of those fruit that we eat along with their skin, यानी कि ऐसे फ्रूट्स का पिक्चर बनाओ जिसे हम उनकी स्किन के साथ खाते हो। क्या हो गया, आप यहाँ पे एप्पल बना दो, देन आप एप्पल बना सकते हो, फिग्स बना सकते हो, चीकूज बना दो। देन नेक्स्ट है मेक अ लिस्ट, यानी अब यहाँ पे आपको लिस्ट बनानी हो किसकी, जिन चीज़ों को हम उनके स्किन के साथ नहीं खाते, तो बनाना हो गया, बनाना को हम उनके स्किन के साथ नहीं खाते, उसको हम लोग पील करके खाते। देन कस्टर्ड एप्पल हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई। तो ये आप क्या कर सकते हो, खुद से ढूंढो और लिखो। देन नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। तो यहाँ पे आपको बोला गया है fruits taste sweet because they contain dash. Fruits क्यों स्वीट टेस्ट करते हैं, क्योंकि उसमें क्या रहता है, शुगर रहता है। नेक्स्ट है rice, wheat, jowar, bajra are out dash food, staple food, daily का food. The tiny peaks on our tongue are called, यानी जो हमारे टंग पे छोटे छोटे वो रहते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम टेस्ट बड्स बोलते हैं। तो ये क्या हो गया आपका फिल इन द ब्लैंक्स का आंसर हो गया। तो ये चाहो तो आप लिख सकते हो। देन नेक्स्ट है यहाँ पे गिव रीजन। तो यहाँ पे आपको बोला गया we must, we must take certain precautions while cooking food, यानी कि हमें कुछ प्रिकॉशंस लेना चाहिए जब हम खाना बनाते हैं। क्यों, किस लिए, तो वो हमारे जो फूड में कंस्ट्रेंट्स रहते हैं वो क्या हो, वो ख-, वो टूटे न, मतलब डिस्ट्रॉय ना हो, इसी के लिए हमें प्रिकॉशंस लेने चाहिए। वो क्या है, वो आपका when cooking food only as much water as is necessary, जो हमने पढ़ा लेसन में वही, यानी कि जितना खा-, जितने पानी की जरूरत हो उतना ही डालना। देन नेक्स्ट है प्रेशर कुकर यूज करना, या तो उसे क्या कर दो, कवर करके रखो। पल्सेस को स्प्राउट करो या स्प्राउट करके यूज करो, बट इतना ज्यादा भी स्प्राउट नहीं होने दो, जब वो छोटे हो तभी उनको क्या करो, यूज कर लो। नेक्स्ट है यूज वोल ग्रेन, ग्रेन नहीं, ग्रेल नहीं, यहाँ पे ग्रेन आएगा, ग्रेन फ्लोर विदाउट सिफ्टिंग, बिना छन्ने, बिना छलनी के छाने में उस ग्रेन का जो फ्लोर होता है वो आटे का यूज करो। तो इसका आंसर आप ये लिख सकते हो। देन नेक्स्ट है our body must be healthy, यानी कि अपनी बॉडी हेल्दी क्यों रहनी चाहिए, इसलिए ताकि वो प्रॉपरली काम कर सकते, काम कर सके और सारी कॉन्स्टेंट हमें मिल सके। तो यहाँ पे हमें बोला गया if our body, if our body is to work properly it must remain healthy, we must include all the food constituents in our diet. यानी कि अगर हमारे बॉडी को अच्छे से काम करना है तो उसको हेल्दी रहना पड़ेगा और इसी के वजह से हमें हर एक फूड कॉन्स्टिट्यूएंट्स को अपने डाइट में रखना चाहिए। Then next, just because we like them we must not eat the same dishes all the time. यानी कि अगर हमें कोई चीज़ पसंद है तो ज़रूरी नहीं हम उसी चीज़ों को हमेशा खाते जाए। तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, we like dishes that we eat them again and again but the food constituent that meet our body related needs are present in these foodstuff in different proportion. That is why we must not eat the same dishes all the time just because we like them. यानी कि जो भी फूड, अ, जो कॉन्स्टेंट रहता है, अगर हम एक ही चीज़ को बार-बार खाते रहेंगे तो वो उसी में हमें डिफरेंट प्रोपोर्शन में मिलते जाएंगे और इसी के वजह से हमें एक ही खाना रोज़-रोज़ नहीं खाना चाहिए। अगर हम अलग-अलग रोज़-रोज़ खा रहे हैं तो वो हमारे बॉडी के लिए अच्छा है। देन नेक्स्ट है answer in brief. What new thing did Monica Tai tell about the tongue? यानी कि मोनिका ताई ने टंग के बारे में नई चीज क्या बताई थी, उन्होंने क्या बताई थी कि अपनी टंग, अ, टंग, अपनी टंग क्या टेस्ट करने के लिए बहुत सारे टेस्ट हमें बता सकते हैं। तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, मोनिका ताई told that one tongue can tell us many taste. In the tongue there are tiny peaks on them.
They are called taste bud. This taste bud tell us different taste. यानी कि हमारे टंग पे क्या रहती है, टाइनी टेस्ट बड्स रहते हैं जो क्या करते हैं, डिफरेंट टेस्ट बताते हैं। नेक्स्ट है fruits are sweet, does that mean they contain only sugar? यानी कि अगर फ्रूट मीठा लग रहा है तो इसका मतलब यही है कि क्या उसमें शुगर ही है। तो इसका आंसर हम क्या लिखेंगे, fruits are sweet as we know this, but this doesn't mean that they contain only sugar, it also contain organic acid, protein, mineral, starch etcetera. Fruit also give us energy. यानी कि फ्रूट मीठा ये हम सब हमें हम सबको पता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि उसमें सिर्फ शुगर ही कंटेन हो, उसमें और क्या क्या प्रेजेंट रहता है आपका, organic acid, protein, mineral, starch. और वो फ्रूट हमें क्या देता है, ऑफकोर्स एनर्जी भी देता है। नेक्स्ट है which food ingredients contain sour element, यानी कि कौन से फूड इंग्रेडिएंट में खट, खट्टा चीज रहता है, खट्टे एलिमेंट्स रहते हैं। तो क्या होता है आपका lemon, tamarind, raw mango, tomatoes, ये सारे फूड में क्या रहता है आपका सोर एलिमेंट्स रहता है। तो आप चाहो ये आंसर लिख सकते हो। देन नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग। तो पहला क्या है, मिल्क। मिल्क से क्या बनता है हमारा, बटर बनता है, ये मैच कर दिया। देन नेक्स्ट है चीकू। चीकू से क्या हो जाएगा आपका, चीकू, चीकू क्या है आपका फ्रूट है, उसमें क्या प्रेजेंट रहेगा आपका, शुगर प्रेजेंट रहेगा। देन नेक्स्ट है आपका सीसम। सीसम से क्या बनता है, ऑयल बनता है। एंड देन नेक्स्ट है यहाँ पे आपका ये हो गया ज्वार। ज्वार से क्या बनता है, फ्लोर, यानी कि आपका क्या हो गया, आटा हो गया। तो अगर आपको ये ऐसे नहीं समझ रहा है तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, शुगर का क्या आएगा, शुगर का आएगा यहाँ पे चीकू, फ्लोर का क्या आएगा ज्वार, ऑयल का क्या आएगा सिसमे, यहाँ पे S C S M E हो गया। बटर का क्या आ जाएगा आपका मिल्क। तो ये हो गया आपके मैच द फॉलोइंग के आंसर्स। एंड इसी की तरह क्या होता है आपका ये एक्सरसाइज और लेसन खत्म होता है, जहाँ पे हमने क्या देखा फूड में कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट रहते हैं, हमारी बॉडी के लिए वो हेल्प कैसे करते हैं, नरिशमेंट किस लिए ज़रूरी है, और इसके एक्सरसाइज को भी देखा। आई होप आपको ये वीडियो समझी होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.